तो दोस्तों, भारत अब एक ऐसा बड़ा परीक्षण करने जा रहा है जिसके बाद भारत की ताकत का अंदाज़ा लगा पाना शायद किसी भी देश के लिए बहुत मुश्किल हो जाए। और अभी तक इस लिस्ट में सिर्फ रूस का नाम शामिल है और अब बहुत जल्द भारत का नाम भी इसमें गिना जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को याद होगा कि कुछ साल पहले डीआरडीओ ने एक परीक्षण किया था जो कि था एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का, जहां पर टू स्टेज अग्नि बूस्टर का यूज़ किया गया था, जिसके बावजूद भी इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक अच्छी रही, लेकिन जितना एक्सपेक्ट किया गया था डीआरडीओ की ओर से वो उतना अच्छा नहीं था। लेकिन एक बार फिर भारत ने सारी चीज़ों को पीछे छोड़ते हुए हाइपरसोनिक टीडी कार्यक्रम के सेकंड स्टेज में पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया है, जिसके बाद अब फिर से भारत के अंदर हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल की टेस्टिंग की जाएगी और यहां पर अग्नि पर लोअर स्टेज बूस्टर रॉकेट के फोर का इस्तेमाल किया जाएगा। लगाए जाने वाले इस बूस्टर के बाद इसकी जो सीमा है वो चार से पाँच गुना तक बढ़ाई जा सकेगी। इसी के साथ में हाइपरसोनिक मिसाइल ध्वनि यानी साउंड की स्पीड से भी पाँच गुना ज्यादा तेज चलाई जा सकती है, जहां पर एक्सपर्ट्स का कहना है कि के फोर सबमरीन लॉन्च की गई बैलिस्टिक मिसाइल के निचले चरण के बूस्टर रॉकेट का उपयोग पहले से ही एंटी सैटेलाइट मिसाइल पर किया जा रहा है, क्योंकि के फोर अग्नि बूस्टर की तुलना में अधिक फ्यूल ले जा सकती है और अपनी परफॉर्मेंस और भी ज्यादा वेल कर सकती है। वहीं अधिक ईंधन ले जाने के बाद हीट शील्ड को अलग करने में भी काफी ज्यादा मदद मिलेगी, जहां पिछले परीक्षण में सिर्फ 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसको अलग किया गया था के फोर बूस्टर के बाद, और अब इसे के फोर बूस्टर के बाद इस्तेमाल किया जाएगा जो कि 80 से पंचानवे किलोमीटर की ऊंचाई पर होगा। लेकिन ये तो हुई नॉर्मल बात जिसके ऊपर अलग अलग देश परीक्षण कर रहे हैं, लेकिन भारत का डीआरडीओ अब इससे भी ज्यादा हाई परफॉर्मेंस के ऊपर काम कर रहा है, यानी कि ओवर द हंड्रेड किलोमीटर की ऊंचाई पर इसको ले जाने की तैयारी बनाई जा रही है, जिसके बाद ये वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद आठ हजार किलोमीटर तक अपने लक्ष्य तक बड़ी आसानी से पहुंच पाएगा। वहीं डीआरडीओ का कहना है कि भारत दो हज़ार पच्चीस और छब्बीस तक दावा कर सकता है कि उसके बाद भी हाइपरसोनिक मिसाइल्स देखने को मिलेंगी, जिसके बाद भारत का अलग ही दबदबा पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा। फिलहाल डीआरडीओ के इस बड़े परीक्षण के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।